दोस्तों, प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं धर्मेंद्र आज आप लोगों को रसायन विज्ञान कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह के लिए पढ़ाने जा रहा हूँ। आज का क्वेश्चन है बोरबरी का नियम। बोरबरी का नियम तत्वों का electronic vinyas लिखने के काम आता है। आफबाउ का नियम भी तत्वों का electronic vinyas लिखने के लिए प्रयुक्त होता है। तो बोरबरी का चार नियम है। पहला नियम है किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन टू एन स्क्वायर होते हैं। दूसरा नियम है अंतिम कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या आठ होती है। तीसरा नियम है अंतिम कक्षा के पहली कक्षा में 18 इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। और चौथा नियम है अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन भरने के बाद नई कक्षा शुरू होती है। तो ये चार नियम है, लेकिन बोरबरी ने सबसे पहले नियम दिया था किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या टू एन स्क्वायर होती है। लेकिन बोरबरी ने शुरुआत में इस नियम को दिया था, लेकिन यह नियम सही नहीं हो, हो पाया, असत्य साबित हुआ, इसलिए बोरबरी को अगले तीन नियम देने पड़े। तो हम पहले बोरबरी के पहले नियम को समझते हैं। बोरबरी का कहने का मतलब था किसी परमाणु, ये परमाणु है, परमाणु के यदि n बराबर एक रखा जाए, n की संख्या एक रखा जाए तो क्या होगा, वो वन वन का वर्ग होगा वन, यानी पहली टू होगा, क्या आएगा टू। यदि n बराबर दो रखा जाए तो क्या होगा, दो दूनी चार और चार दूनी आठ, आठ आ जाएगा। यदि n बराबर तीन रखे, तीन त्रिका नौ और दूनी अट्ठारह आ जाएगा। और जो है यदि चार रखा जाए, चार चौक सोलह और दूनी बत्तीस, ये बत्तीस आ जाएगा। तो बोरबरी ने कहा था किसी परमाणु के पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं और दूसरी कक्षा में आठ और तीसरी कक्षा में अट्ठारह और चौथी में बत्तीस। इसी तरह से किसी परमाणु के बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होते हैं। लेकिन बाद में ही बोरबरी ने पाया कि यह नियम हमारा पूर्णतः सत्य नहीं है, थोड़ा आंशिक रूप से सही है और थोड़ा गलत भी है, तो इसलिए यह नियम गलत साबित हो गया। अब इस नियम को गलत, इस नियम में त्रुटि आ गई। इस नियम को त्रुटि को भरने के लिए बोरबरी ने अगले तीन नियम दिए, दूसरा और तीसरा और चौथा। यानी फर्स्ट नियम को सुधारने के लिए बोरबरी ने दूसरा, तीसरा और चौथा चार नियम दिए। और उन्होंने देखा, क्या देखा, उन्होंने देखा कि तत्वों के परमाणुओं में जब इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ये परमाणु बाहरी कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, परमाणु के बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, तो पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में आठ, यानी छोटे परमाणुओं के लिए तो ये नियम काम करता है। लेकिन जैसे ही परमाणु बड़े हो जाते हैं, जब उनका electronic vinyas बड़ा हो जाता है, परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बड़ी हो जाती है, तो यह नियम काम नहीं करता। उन्होंने देखा कि क्रोमियम परमाणु के पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में आठ और तीसरी में भी आठ और चौथी में छः बराबर चौदह। यानी उन्होंने प्रयोग करके देखा और देख कि क्रोमियम के तीसरी कक्षा में हम अठारह इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, लेकिन आठ इलेक्ट्रॉन हो, होते हैं। उससे बाद अगली कक्षा शुरू हो जाती है, उसमें छः इलेक्ट्रॉन मिल जाते हैं। इसलिए बोरबरी का पहला नियम असत्य साबित हुआ, पूर्ण रूप से सत्य साबित नहीं हुआ, इसलिए उन्होंने उनको तीन नियम और देने पड़े। तो उन्होंने क्या कहा कि अंतिम कक्षा में अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन रह सकते। देखो इसमें आठ, अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन रह सकते। यदि आठ रहेंगे, अधिक अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। यदि आठ हो गया, नौ होगा तो अगली कक्षा में चला जाएगा। लेकिन जाना किसमें चाहिए था? ये तीसरे में ही रह जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये ये चौथी कक्षा में जाने लगा अगला इलेक्ट्रॉन। ये दूसरा नियम हो गया। और तीसरा नियम क्या कह रहा, अंतिम कक्षा के पहली कक्षा में अट्ठारह इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। यानी ये जो कक्षा है, यदि इसमें आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं? आठ, तो ये अट्ठारह तक यहाँ भरा जा सकता है। इन्होंने ये प्रयोग करके देखा तो इस तरह के इलेक्ट्रॉनों का वितरण परमाणु की कक्षाओं में मिला। अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन भरने के बाद नई कक्षा शुरू हो जाती है। अंतिम कक्षा में अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन भरने के बाद अंतिम कक्षा क्या है, इसमें आठ इलेक्ट्रॉन हुए तो अगली कक्षा भरना शुरू हो जाता है। वह यह इंतज़ार नहीं करता है कि टू एन स्क्वायर के अनुसार कक्षा पूरी होगी।